भरत बराम न्यूजिलाइन के बीच शुक्रवार के दिन तीन मैचों की वंडी सीरीज का पहला मुखाबला खिला गया इस मुखाबले में टीम इंडिया ने पहले बल्ले बाजी करते हुए कीवी टीम को 50 ओवर में 307 रनों का लक्ष दिया 307 रनों के जैसे बड़े और विशा लक्ष का पीछा करने उतरी कीवी टीम ने अपने पहले तीन विकेट 88 रनों पर ही घवा दिये हाला कि उसके बाद टॉम लेथम और केन विलियमसन की ताबर तोड पारी और एतिहासिक साज़दारी के दम पर न्यूजिलैंड ने इस मुखाबले को 7 विकेट से जीत लिया आपको बता दे कि न्यूजिलैंड की तरफ से टॉम लेथम ने 145 तो वहीं केन विलियमसन ने भी 94 रनों की पारी खेली दोनों की नाबाद इस पारी के चलते भारत को पहले वंडे में 7 विकेट से शिकस्त मिले लेकिन अब दोनों ने इसी पारी के चलते कई बड़े रिकार्ड तोड़ दिये हैं जिसमें एक रिकार्ड तो पडोसी मुल्क पाकिस्तान का भी शामिल है तो ऐसे कितने रिकार्ड इस मुखाबले में टूटे हैं चले जानते हैं इस वीडियो में आपको बता दे कि टॉम लेथम ने आज 145 अरणों की पारी खेली अब टॉम लेथम ऐसे कीवी बलेबाज है जिन्होंने वन डे क्रिकेट में बतौर व्यक्तिगद तीम इंडिया की विरुध सबसे बड़ा स्कोर लगाया है उन्होंने 145 का स्कोर 104 गेंदों में लगाया जो की बतौर कीवी बलेबाज भारत के विरुध सबसे बड़ा व्यक्तिगद स्कोर है दूसरे रिकॉर्ड की बात करें तो 221 रनों की साज़ेदारी आज कीवी बलेबाजों की बीच हुई जिसमें उन्होंने सभी भारते गेंद बाजों को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया आपको बता दें कि 221 रनों की ये साज़ेदारी टीम इंडिया के विरुध किसी भी न्यूजी लैंड के बलेबाजों द्वारा लगाए गई सबसे बड़ी साज़ेदारी है इससे पहले साल 2017 में मुंबई में खेले गए मुकाबले में टॉम लैथम और रॉस चेलर ने मिलकर 200 रनों की साज़ेदारी लगाई थी जो बंडे क्रिकिट में टीम इंडिया के लिए दूसरी सबसे बड़ी साज़ेदारी है क्योंकि 221 रनों की ये साज़ेदारी ने अब मुहमद यूसूफ और श्वाइब मलिक ने मिलकर वंडे क्रिकिट में भारत की विरुध चौते विकिट के लिए सबसे बड़ी साज़ेदारी लगाई थी अब ये रिकॉर्ड 13 साल बाद टूड गया है और 221 रनों की नाबाद चौते विकिट के लिए साज़ेदारी भार